क्या हो अगर धती पर ऐसा भाईरास आ जाए जो इंसानों को मॉंस्टर में बतल दे वेल कुरिशी वाई ब्रुहान कैसे हो सब तो आज से हम एक नए एनिमी को एक्स्प्रेंट करने वाले हैं जिसका नहीं ब्लैक ब्लैक था कि चारो तरह दवाही मुचा हुआ था और देखकर ऐसा लग रहा था कि ये लोग बेगर हो चुके हैं अब हिनी लोग के बीच में हम इस स्रीज के में करेक्टर साथमी रेंटर को देखते हैं तब हम दो फाइटर्स प्लैन को देखते हैं जो कि आस्मन की तरफ किसी चीज को टार्गेट करते हुए आगे बर रहे थे वो लोग अपने टार्गेट पर फाइट करने लगते हैं और हम देखते हैं कि ये एक बड़ा सा मॉंस्टर है सब्सल में ये दो फाइटर् connus इसे मॉंस्टर को हरने के लिए आये थे इस मॉंस्टर्स को देखका सभी लोग बहुत ही ज़्यादा जड़ जाते हैं इधर ये लोग इन मॉंस्टर को देखकर गैस्ट्रिया के बलाते हैं वो फाइडर प्लेंस गैस्ट्रे को पर हमला करने लगता है जिसको जैसे ये गैस्ट्रे को खायल होकर जमीन पर गिरने लगता है और वो उसे जहाग के आसपास गिरता है जहापर बो लोग थे सबी लोग ड़के माने भागने तो लगते हैं पर एकने फीर के बीच में रेंटरो भाग नहीं पाता वो गैस्टरे अभी रेंटरो के करीब आकर ही गिरता है पर वो गैस्टरे अभी तक मरा नहीं था बलकि वो तो जो जो से चिला रहा था रेंटरों ये देखकर काफी जाता तर जाता है और तभी उसी गैस्ट्रे के पीछे से एक आवाज आता है वो आवाज रेंटरों को बोलता कि अगर उसको बचा रहना है तो उसे यासे भाग ना होगा जिसके बाद हमें 10 सल बात का समय दिखा जाता है हम देखते कि रेंटरों बड़ा हो चुका है वो साइकल लेकर एक बिल्डिंग में पहुचता है इधर आवाज बचलते कि रेंटरों एक सिविल सर्विस एजनसी के कमपनी में काम करता है और उससे यहाँ पर फोन करके बुला गया है कि इस बिल्डिंग के 4th floor में सुछ עजीव हो रहा है पोर्थ floor के ग्रोब में खोण पगरा देगा गया है और उन्हें लगता है कि उधर एक गैस्ट्रिया है और उससे लड़ने के लिए रेंटरों को इधर बुलाया गया है ये आदमी रेंटर को लेकर फोर्ट फोर्ड में प्रोच जाता है पर वो रेंटर से पूचता है कि इसका इरिट्रेटर कहा पर है रेंटर भोलता है कि वो अकरी सब को समान लेगा फिर ये आदमी रेंटर को लेकर उस कमड़े के बाहर पहुच जाता है जहां पर औल्लिजी तीन सोलजर्स खड़े होई थे यह आतमी इन सोलजर्सस से पूछता है कि अभी हराद कैसा है तबी उन में से एक सोलजर बोलता है कि उन लोग उने दो आतमी को अंदर विजा था पर बहुत समे से वो लोग उन दो आदमी से कॉंटक करने का कोशिश तो कर रहे है पर सामने से कोई भी जवाब नहीं आ रहा है जिस पर ये आदमी गुसा कर बोलता है कि उसने तो और जट दिया था वो देखता कि उस कमरे के चारों तरफ खून है और उधर उन दो सोल्यस का लास बड़ा हुआ है रेंतरा समझ जाता कि इस कमरे में गैस्ट्रिया है पर वो इस कमरे में एक और आदमी को देखता है उस आदमी ने मांक्स पहना हुआ था वो आदमी रेंतर को बोलता है कि क्या वो भी गैस्ट्रे के पीछा है क्योंकि वो खुद गैस्ट्रे के पीछा करते है इधर तो आया तक गैस्ट्रे भाग गया रेंतर पहले समझ रहा था कि गैस्ट्र story ने ही इन soldiers को मारा था पर ये आदमी बोलता है कि गैस्ट्र ने ही बलकि उसी ने इन दो soldiers को मार दिया है रेंतर ये सुझत की काफी ज़्या था है और वो इस आदमी से पोछता है कि क्या वो भी उसके जैसा नहीं है ये आदमी बोलता है कि भले ही इन दोनों का काम गैस्ट्रिया को पकरना हो या फिर उनको खत्म करना हो पर दोनों ही एक नहीं है जिसके बाद रेंटर और इस आदमी के बीच में लराई सुरू हो जाता है ये आदमी रेंटरों से काफी जादा ताकत वर था इसलिए वो इसलिए ही वापस मिलने वाले हैं ये कि वो वही है जो आगे जाके इस दुनिया को बरबात कर देगा और उसे कोई भी रोग नहीं पाएगा तो ये बागी के दिनस्वों जिस भी अंदर आ जाते हैं पर ये आदमी उन तीनों को ही मार देता है फिर वो आदमी खिर्की से और इंफेक्टेट आदमी फूर्ट प्रोर से कूट गया था इसको मतलब साफ है कि वो इंफेक्टेट आदमी आसपासी होगा फिर हम एक चोची सी बच्ची को देखते हैं जो कि बोल रहे थी कि दिन तरो अपने होने वाले बीव को साइकल से कैसे गिरा सकती है वो उसी बि कैस्चरा वाइरस से इंफेक्ट हो चुका है वो आदमी चोटी सी लड़की को बोलता है कि उसे बस रास्ता पूछना था ये चोटी बच्ची जागते कि वो उसे माफ कर दे पर अभी वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकती फिर ये लड़की इस आदमी से अपने आखरी इ कैस स्पारिडर में बदल जाता है और इस राड़क के वर कोई चिपचिपा था हमला करता है जिससे चोटी सी बची का प्याइर उधर ही जम जाता है और फिर वो गैस्टेर्या उस ट्रेट के उपर हमला करके इसको दूर फेक देता है फिर उसके उपर कोई कोघघर चलाता ह है जिससे यह गेस्ट्रया खायल तो होने लगता है पर वह मरता नहीं तिर जल्दी रेंधरों का भूमेसी hm तो अब उपर से वह लड़के आ जाती है और एक ही पंच में इस गेस्ट्रया को खत्म कर देती है फिर वो लर्की रेंटर के पास आकर इस आदमी को बोलती है कि वो रेंटर का इंट्रिटर यानी की पार्ट्नर है और उसका नाम है आईहरा एंजू जिसका बद यहाँपर फोर पानी का correspondence होता है जहाँपर एंजू इस आदमी को बोलता है कि उसको देखकर कई वो उसके प्यार में तो नहीं गिर गए है क्योंकि वो और रेंतारो अल्रेजी जान जारम के साथ ही है रेंतारो तब एंजू को बोलते कि ऐसा कब हो फिर है आत्मी एंजू के तरफ देखते हैं अपने मनी मन बोलता है कि ये भी एक क्रस्ट चाइल्ज है यानि कि एक स्रापित बच्चा है फिर एंजू रेंटरो को बोलता है कि सेल का समय खत्म होने वाला है तो क्या वो लोग सेल खत्मनों से पहले पहुच भाएंगे ये सुनते ही रेंटरो और एंजू वार से तेजी से भागने लगते है फिर हम देखते कि उधर और कुछ मेंबर साज़ते हैं जहापर ये आदमी सभी को बोलता है कि इस रापित बच्चे के पास ही वो ताकत है वो गेस्टरो से डाइरेक्ट फाइट कर सकते है फिर वो बोलते है कि रेंटरो और एंजू जैसे लोगी इस दुन्या के आफरी उम्मीद है इसके बाद रेंटरो अपने वापिस में पहुचता है जहापर उसकी बास किसरासन रेंटरो के उपर बहुत ही ज़्यादा गुशा होती है क्योंकि जैल में जाने के चक्कर में रेंटरो ने उन लोगे से पैसा लेना ही भूल गया और अब बोलो पैसा नहीं दे रहे किसरासन बोलते है कि एक कंपनी चलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है और इस मनता उनकी कोई भी कमाई नहीं हुआ रेंटरो तब उसको आइडिया देता है कि क्योंना किसरासन एक मेंट्रेस पेंड कर बाहर चाहे और सभी को बुलाए किसरासन जाब में बोलती कि रेंटरो को बाहर जाकर चिला चिला कर बोलना चाहिए कि यही पर टेंडू सिवल सिक्रिटी एजेंसी है तो साइद कुछ लोग उनसे कांटञ्ट करें इतना बोलती ही किसरासन जाने लगते पर रेंटरो पूचता है कि वह क्या इतनी जड़़ रह चला जाएगी किसरासन बोलती कि वह हॉस्पिजल में जाने वाली है क्या हम अधर एक उसका अप podsummenट है फिर किसरासन रिंतरों को बोलती है कि एक साल पहले रिंतरों और एंजू मिले तब से वो लोग साथ में है और साथ में ही काम कर रहे है पर एक साल में रिंतरों काफी ज़ादा बदल गया है तिकि वो अप पहले की तरह हसता ही नहीं फिर किसारा सन आगे रिंतरो को पूछती है कि उसका गोल क्या है क्या रिंतरो अभी भी अपने पैरिंस को जूनना चाता है रिंतरो ये सुनकर गुसा हो जाता है वो बोलता है कि जंग मही उसके पैरिंस मारे गए और फिर वो गुसा करके कई पर जाने लगता है रिंतरो एक परने मनिमान बोलता है कि उसे अपने गुश Dale से मिलता है वह काफी अजीब होती है कि वह टेट पॉजी को अपने वाईफेंट में बनाती है सेच में ये बहुत ही अजएव है फिर ये डॉक्ट्सर रिंचर को बोलती है कि अगर वकी सार सन को इतना ही जादा पसंड करता है तो वो इसको बोल की नहीं देता लिंचर बोलती है कि उसे समझने जाता कि वो क्या करे फिर ये दोनों सीरस बात करने लगते है इधर दिन तरो डॉक्टर से गेस्ट्रिया के बारे में पूछता है डॉक्टर बोलते कि गेस्ट्रिया चुपकर रहता है इसलिए उनकों धून पाना बहुत ही ज़द मुश्किल है पर अगर बोलोग उन्हें सही साय पर धून नहीं पाया तो पूरे टोक्यो सीटी में गेस्ट्रिया वाइरस भैल जाएगा पर अंदरो बोलते कि अगर ऐसा है तो वो और इंजू सब को समा लेंगे फिर डॉक्टर बोलता है कि वो स्बार गेस्टर अगर खासया था कूदना डॉक्टर बोलती है कि गेश्टिरा वाईरस अगर किसी के सरीर में चला जाए तो वो धीर दिर रोफ इनसान को गेश्टिरा बना देता है डॉक्टर बोलते कि गेश्टिर वाईरस अंदर जाते ही उस इनसान के बॉड़े के 50% अपने कंट्रोन में ले लेती है और धीरे धीरे वो इंसान गेस्ट्रिया में बदल जाता है अब इसके बाद हम इंजियू और रिंतारो को एक ही कार में देखते हैं जो लोग खाना खार रहे थे खाना खाने के बाद रिंतारो इंजियू को इंजेक्शन लगा देता है इसके बाद दुनों ही लड़े जगड़ा करते होए सो जाते है अगली सुबा रेंतारो इंजी को अपने स्कूल चोड़ने जाता है रास्ते में जाते हैं इंजी उ रेंतारो को बोलते कि वो उसके क्लास में क्यूंने ही सिट हो जाता इधा तरह और तरह फनीममें स्क्रेच होता है और जैसे रेंटरो एंजी के स्कूल के पास चला आता है वो एंजी को बोलता है कि वो अपना ध्यान रखे एंजी जाब में बोलती है कि रेंटरो चिंता ना करे वो अपने स्क्रेच रिविल नहीं होने देगी और फिर वो अपने दोस्त की साथ क्लास में जाने लगती है ज़िए रिंटर भी वापस जाने लगता है फिर रिंटर को डॉक्र की कई गई बाते याद आता है डॉक्र ने रिंटर को बताया था कि ये गेस्ट्रिय वाइरस इνसाने के वाजी में घुशता है कभी कवर इसका रियक्शन काफे सदा अलग होता है बाइसे कि जब ये भाईरस किसे प्रेग्डिन नुमन के गर्ब में चली जाती है और उधर से वो भाईरस जब उस प्रेग्डन नुमन के बच्चे के अंधर चली जाती है तब वो बच्चा नॉर्मल पैदा नहीं होता उनकी आख्या लाल होता है और उनके पास इसे आम बच्चे से काफी जादा ताकत होता है इनको क्रास्ट चैल्ड या भी स्रापित बच्चा बोला जाता है एंज्यू उनकी स्रापित बच्चों में से एक है और इनके ताकत का इस्तेमाल केस्ट्रे को हरने के लिए किया जाता है जिके बास इनी के पास बहुत ताकत होता है जो कि केस्ट्रे को हरा पाए एक दवाई की मदद से इन बच्चे को कंट्रोल में रखा जाता है डॉक्टर ने ये भी कहा था कि ये क्रास्ट चाइल जीत इमेनिटी की आखरी उमीद है और इसी के साथ बैक बलोट के एपिज़ड वांड ये ही पेखात में हो जाता है